नमस्कार दोस्तों, India की बात में आपका स्वागत है। आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं तब एक अहम डेवलपमेंट हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई संसद में एनडीए के कैंडिडेट के तौर पर सामने आ गए हैं। तमाम दलों ने उनको अपना समर्थन ऑफिशियल दे दिया है। और देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर देश के कॉन्स्टिट्यूशन के आगे सिर नवाते हुए दिखाई दिए। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल इन चुनावों ने पेश किया है और जो आंकड़े हम आपके साथ साझा करना चाहते हैं कि एनडीए, ध्यान से सुनिए, एनडीए एनडीए का जो पूरा का पूरे जीत के कैंडिडेट्स आए हैं उसमें ना कोई मुसलमान है, ना कोई ईसाई है, ना कोई सिख है और ना कोई बुद्ध है, बौद्ध धर्म मानने वाला। तो ये जो पूरा का पूरा ग्राफ हुआ है, हालाँकि India का जो नक्शा है, भारत का जो नक्शा है, वह जरूर बहुरंगी हुआ है। और इसी बहुरंग की वजह से, इसी डाइवर्सिटी की वजह से पहली बार हुआ है मोदी जी के शासनकाल में, जब वह मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री के बाद 10 साल प्रधानमंत्री, पहली बार वह गठबंधन सरकार को लीड करने जा रहे हैं। 240 पर रुकी भारतीय जनता पार्टी। और इसमें जो सबसे बड़ा सवाल है वह सवाल यह है कि किस तरह से इस गठबंधन को देखा जाएगा। और इस पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अदिति और मुकुल। आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। हम सब जानते हैं, आप भी सब लोग देख रहे हैं, सारे मतदाता देख रहे हैं और सारे दर्शक देख रहे हैं कि किस तरह से सीन चेंज हुआ है। जो सारा का सारा खेल चल रहा था, अभी तक भारतीय इतिहास का पहला चुनाव है जो इतना लंबा चला। आज तक कभी इतने लंबा इलेक्शन फेज नहीं चला, सात चरणों में, और उसके इर्द गिर्द जिस तरह के खेल हुए वह तो अलग ही हैं, लेकिन अंततः मोदी जी को आना पड़ा गठबंधन राजनीति की तरफ। और सबसे पहले हम इसी पे चर्चा करने जा रहे हैं कि किस तरह से मोदी जी गठबंधन सरकार के लिए मजबूर हुए हैं और उसके प्लस और माइनस क्या होंगे। और हमारा दूसरा मुद्दा होगा कि किस तरह से जो कांग्रेस ने एक बम फोड़ा है, किस तरह से स्टॉक एक्सचेंज स्कैम किया गया और उसका नेतृत्व किया अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, और फाइनेंस मिनिस्ट्री भी शामिल थी उसमें, जो पूरा का पूरा स्पेकुलेशन चला है उसकी हकीकत क्या है, असर क्या पड़ेगा। और तीसरा मुद्दा होगा आज जिस पे हम आपके साथ चर्चा करेंगे, वह उत्तर प्रदेश और बिहार के जो सबक हैं, विपक्ष आगे का रास्ता कैसे अख्तियार करेगा। सबसे पहले हम चलेंगे गठबंधन। जी हां, गठबंधन को लेकर जो सो कॉल्ड गोदी मीडिया है, जो कॉरपोरेट मीडिया है, उसने जिस तरह का नैरेटिव बिल्डअप किया, उससे ऐसा लगता है कि गठबंधन इज द बैड नेम, वही खराब नाम है और उससे देश का विकास रुक जाता है। लेकिन आयरनी, विडंबना देखिए कि आज की तारीख में मोदी जी बिल्कुल दूसरे स्वर में, उनकी चाल भी दूसरी हो गई है, बातचीत भी दूसरी हो गई है, वे गठबंधन की तरफ चले गए हैं। और उसमें दो अहम जो बैसाखियां हैं वह एनडीए की, उसमें एक तरफ चंद्रबाबू नायडू हैं और दूसरी तरफ नीतीश कुमार। तो पहला मुद्दा हमारा यह है, क्या है मुकुल इस पर आपका पंच?
भाषा मेरा साफ मानना है कि इस देश ने देखा है कि गठबंधन सरकारों ने बहुत बेहतर काम किया है। एक मजबूत सरकार, ये जो सो कॉल्ड मजबूत सरकार कही जाती है, उससे बेहतर गठबंधन सरकारें हैं। गठबंधन सरकार प्लस मजबूत विपक्ष, मुझे लगता है कि ये देश के लिए बहुत अच्छा संकेत है।
अदिति, कैसे देखती हैं आप इसको, क्या है आपका पंच?
आ, भाषा मेरा मानना ये है कि प्रधानमंत्री और ने अपने पूरे कैंपेन में जिस तरह से इंडिया अलायंस के ऊपर अटैक किया कि स्टेबिलिटी नहीं होगी और हम एक स्थिर सरकार देंगे, पहली बात तो उनके आ, उनको उस एक तमाचा मिला है लोगों से। और दूसरी बात यह है कि अब वो खुद ही घिरे नजर आ रहे हैं और उनकी क्योंकि दो अब ऐसे घटक दल हैं जो कि पलटू के हिसाब से माने जाते हैं, तो अब उनकी खुद की स्टेबिलिटी जो है वो एक बहुत बड़ा प्रश्न है विश्व गुरु के लिए।
इस मुद्दे पे मेरा पंच ये है कि पहली बार संभवतः प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकतंत्र का लेसन सीखेंगे। आज तक उन्हें लोकतंत्र का यह पाठ नहीं मिला कि कैसे सबको साथ लेके चलना होता है, सिर्फ मन की बात कहकर या अपना एजेंडा चला के नहीं। दरअसल देश की जो विविधता है उसे इंक्लूड करने की मजबूरी एनडीए की अब मजबूरी होगी और यह देश के लिए बेहतर होगा। सबसे पहले मुकुल, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो पूरी बॉडी लैंग्वेज है मोदी जी की और जिस तरह से वे झुक झुक के बार बार चंद्रबाबू नायडू से और एक तरफ नीतीश कुमार जी से बात कर रहे हैं, और उन लोगों ने भी अपने सारे एजेंडे तकरीबन पूरे कर दिए कि हमारी ये मांगे हैं, ये पब्लिक डोमेन में आ चुका है, मीडिया में आ चुका है, कुछ ज्यादा होगा कुछ कम होगा, इससे क्या चेंज होगा? क्या मोदी जी या मोदी तंत्र कुछ बदलेगा? उनका जो तीसरा चरण है उस कैसे देखते हैं आप?
नहीं, बदलना तो चाहिए, लेकिन थोड़ी सी, क्योंकि मोदी जी का अपना जो कार्यशैली रही है, आपने जैसे बताया कि पहली बार उन्होंने लोकतंत्र का लेसन पढ़ा है, सीखा है, अब वो कितना सीखा है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने मैंने खुद भी कहा, पहले भी लिखा भी इस पर, कि पहली बार चुनाव के बाद अब एनडीए सुना है।
जी।
और ये हैरत की बात है कि चुनाव में बीजेपी भी नहीं सुना था।
हाँ।
मोदी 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 की गारंटी, यानी बीजेपी भी मोदी थी और अब अब जाकर एनडीए, यानी यही अपने आप में एक बड़ा बदलाव है।
मोदी की गारंटी।
और जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरह की तस्वीरें आ रही हैं, जिस तरह से, हालांकि उन्होंने अभी तक एक बार भी ये नहीं स्वीकारा है मुंह से कि बीजेपी बहुमत से नीचे रही है, उनकी हार हुई है, और व्यक्तिगत तौर पर और राजनीतिक तौर पर उनकी हार हुई है, क्योंकि पूरा चुनाव उन्होंने अपने कंधे पर उठाया था। तो ये है कि ये सबक अगर सीखें तो अच्छी बात है, क्योंकि देश के लिए यही बेहतर है कि एक गठबंधन सरकार हो, और एक मज़बूत विपक्ष हो, तभी ये देश चलता है। एक मज़बूत सरकार हमने हमेशा देखा है कि वो तानाशाही की तरफ़ बढ़ती है।
अदिति, लेकिन एक बात जो दिखाई दे रही है कि गठबंधन को लेकर इतना निगेटिव, इतना नकारात्मक प्रचार है। तमाम अखबार, तमाम टीवी चैनल्स उठा के देख लीजिए, बहुत देखना मुश्किल है, लेकिन तब भी उसमें दिखाई दे रहा है कि अब मजबूर हो जाएँगे, अब रिफॉर्म्स रुक जाएँगे। मतलब इतना दुख जो है भाजपा प्रवक्ता नहीं कर पा रहे हैं जितना दुख मीडिया का एक सेक्शन कर रहा है। तो गठबंधन को लेकर इतनी नकारात्मक छवि क्यों मीडिया के भीतर?
मीडिया के भीतर ये छवि शुरू से रही है और जैसे मुकुल जी ने बोला है, अगर आप इकोनॉमिक पैरामीटर्स भी देखें और आर्टिकल्स भी देखें तो गठबंधन के टाइम पे इकोनॉमिक परफॉर्मेंस सबसे बढ़िया रही है भारत की। और दूसरी बात मैं जो मुकुल जी कह रहे हैं कि एक पॉजिटिव डेवलपमेंट मैं ये मानती हूँ, लेकिन साथ में ये भी मानती हूँ कि हो तो अच्छा, लेकिन मोदी जी की बॉडी लैंग्वेज से ये लग रहा है कि उनके गले से बात उतर नहीं रही है। और वो किस तरह से ये जो मांगे आ रही हैं उनके ऊपर मांगों की बौछार हो रही है, वो उसको कैसे हैंडल करेंगे, उनका छप्पन इंच का सीना किस तरह से थोड़ा सा कम होगा, ये एक देखने का विषय है भाषा।
मुकुल, एक चीज और जो दिखाई दे रही है कि दोनों जो पलटी बार हैं, मतलब उनको इसलिए क्योंकि पब्लिक डोमेन में है चंद्रबाबू नायडू, लंबे समय तक रहे बीजेपी के साथ, फिर आ गए विपक्ष के गठबंधन कन्वीनर तक बन गए। नीतीश कुमार भी इसी तरह से भूमिका रही है, नौ बार मुख्यमंत्री, हर बार अलग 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 ट्विस्ट टर्न। इन दोनों लोगों ने जो डिमांड की है उसमें जो बहुत अहम चीज है वह अग्निवीर एक है। तो ऐसा लगता है कि मोदी जी लेसन ले ना लें, लेकिन जो उनको बैसाखी दे रहे हैं सरकार बनाने के लिए, उन्हें पता है कि उनको अपनी जमीन कैसे बचानी है।
नहीं, बिल्कुल उन्होंने तभी ये बात भी आ रही है, अब कितनी है, अभी इसमें कितनी सच्चाई है कि जैसे टीडीपी ने स्पीकर का पद मांगा है। स्पीकर का एक बहुत बड़ा रोल होता है और लोकतंत्र में और बाकायदा संसदीय कार्रवाई में। हमने देखा है किस तरह पिछले उसमें सौ सौ सांसदों को एक साथ निष्कासित कर दिया गया और बड़े बड़े बिल पास करा लिए गए। तो और हमने ये भी देखा है 1998 में 1999 में जब अटल बिहारी सरकार एक वोट से गिरी थी, तब विपक्ष का ही, टीडीपी का ही स्पीकर था। तो स्पीकर और उन्हें अपनी, क्योंकि बीजेपी की अपनी जमीन है और अपना एजेंडा है, लेकिन चाहे वो जेडीयू हो चाहे टीडीपी ने भी अपनी जमीन बचानी है, क्योंकि इन्हें लगता है कि अगर ऐसी रहे तो किसी दिन पता चलेगा कि शिवसेना वाला हाल हुआ या एनसीपी वाला हाल हुआ महाराष्ट्र में।
लेकिन एक चीज जो दिखाई दे रही है अदिति, कि अचानक ही आरएसएस बहुत सक्रिय हो गई है और आरएसएस ने जो कल बैठकें की, बहुत अहम बैठकें हैं जेपी नड्डा के साथ की उन्होंने, और सूत्रों के मुताबिक जो खबर है, क्योंकि सूत्र उन्हीं के हैं जो खबरों में भी छपे हैं, कि वे चाहते हैं कि बीजेपी किसी भी सूरत में तीन चार मुद्दों को लेकर आगे बढ़े। पहला मुद्दा जो उन्होंने रखा है वो यूसीसी है, यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड।
कि उसमें पीछे नहीं जाना चाहिए। एक देश एक चुनाव, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए कि अगले साल सौ साल हो रहे हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, उसको भी मनाने की बात है। तो आरएसएस का क्या आपको लगता है कि अब दबदबा बढ़ेगा? क्योंकि अभी तक मोदी काल में तो आरएसएस हमने सुना नहीं था।
जी, भाषा मुझे ये लगता है कि आरएसएस अपनी तरफ से दबदबा बनाए रखेगी, लेकिन इस बार इतना आसान नहीं होगा क्योंकि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार उनको भी अपने जिस जिन्होंने वोट दिया है उनको जवाब देने हैं। दोनों ही स्पेशल स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मांगना चाहेंगे। बिहार के लिए कब से प्रॉमिस किया गया है, आंध्र तकरीबन मांग ही लिया है।
तकरीबन मानी मांग ही लिया दोनों ने।
मुकुल जी ने जो बोला अग्निवीर, साथ में कास्ट सेंसस की भी बात की है जदयू ने। तो एक तरफ ये लोग तो चाहेंगे ही कि वो अमरावती को कैपिटल भी बनाना चाहते हैं, तो ये तो अपनी तरफ से जितना मिलेगा वो दो हाथों से बटोरेंगे।
मीटिंग कर ली कल।
उसमें आरएसएस का यूसीसी वगैरह उसमें कंसेंसस लाना, देखिए चंद्रबाबू नायडू को भी बहुत सारे जो है माइनॉरिटी वोट्स मिले हैं, तो ये देखना पड़ेगा कि ये मेरे हिसाब से वो अपनी तरफ से दबदबा बनाए रखेंगे, लेकिन चलेगा कि नहीं
हम्म।
और मैं ये कहना चाहता हूँ, हम कितना भी उन्हें पलटीबाज या पलटू मार कहें, लेकिन एक ऑल ओवर छवि जो है उनकी ऐसी नहीं है कि वो कम्युनल कार्ड खेलते हैं या उनकी कम्युनल या सांप्रदायिक छवि है, चाहे वो टीडीपी हो, चाहे वो जेडी हो, चाहे नीतीश व्यक्तिगत तौर पर या वो, तो उन्हें भी, और उन्होंने ये कर दिया है कि हालाँकि अभी तो सरकार बनेगी चलेगी, लेकिन धीरे धीरे इन मुद्दों पर उस तरह से बीजेपी अब सक्रिय नहीं रह पाएगी।
ये एक प्रश्न है। हम्म। ऐसी नहीं
अग्निवीर पर उन्हें समीक्षा करनी होगी, यूसीसी पर समीक्षा करनी होगी। और एक चीज और मैं जोड़ दूं जरा सा कि जैसे गठबंधन सरकारों का मामला था, हमने देखा कि यूपीए वन जो 2004 में अटल बिहारी सरकार के बाद आई यूपीए वन, उसमें जितने बेहतर काम हुए देश में, वो उतने बेहतर काम, जब मनरेगा, भोजन के अधिकार, ये सब जो चीजें आई वो गठबंधन की ही मजबूरी में आई, जिसमें लेफ्ट भी एक बड़ा रोल अदा कर रहा था।
मनरेगा अदा किया।
और इस बार भी लेफ्ट के कई सांसद, मुखर सांसद संसद में होंगे, तो देखिए कि कितना उस पर असर पड़ता है।
तो एक बात तो मुझे लगता है कि हम सब मान रहे हैं कि वह रूप नहीं रहेगा मोदी जी का, अकूत बहुमत और परमात्मा स्वरूप कैसे जाएगा वो पता नहीं, क्योंकि अवतार रूप तो उन्होंने ले ही लिया है।
एक बात और इसमें मैं ऐड करूं, इतना आसान और भी इसलिए नहीं होगा क्योंकि बहुत सशक्त ऑपोजिशन होने वाली है इस बारी।
जी। हम्म।
इतना आसान नहीं है कि आप बिल ऐसे ही
और मुझे ये,
ऐसे ही बुलडोज कर दें।
निकाल दें, हाँ हलने में निकलवा दें।
अब मुझे ये भी लगता है कि पूरे पांच साल शायद मोदी जी प्रधानमंत्री ना रह पाए,
हम्म।
ये तो
चलिए, ये सब तो संभावनाएं, आशंकाएं हैं, लेकिन एक बात सही है कि लोकतंत्र का लेसन मोदी जी कितना सीख पाएँगे।
संभावना है।
कम से कम विपक्ष, अदिति आपने बिल्कुल सही कहा कि विपक्ष जिस तरह से मजबूत हुआ है और उसने क्रेडिबिलिटी हासिल की है, क्योंकि जमीन पर जो लड़ाई हुई है वो तो दिखाई दिया, और खास तौर से जिस पर हम आगे भी चर्चा करेंगे, द ग्रेट उत्तर प्रदेश, तो उसके जो वाइब्स हैं वो भी मोदी जी को बहुत परेशान कर रहे थे।
हम्म।
और आज जब एनडीए की मीटिंग हो रही थी तब योगी आदित्यनाथ और मोदी जी की भी फोटोज हमें दिखाई दे रही हैं कि क्या इक्वेशंस हैं। तो ये तो हमारी नजर रहेगी। अब हम चलते हैं दूसरे मुद्दे पे, दूसरा मुद्दा बहुत अहम है, तकरीबन उसी तरह का पोटेंशियल है जैसा गुप्त चुनावी चंदे में था। जिस तरह से गुप्त चुनावी चंदे का पूरा बम फूटा था चुनाव से पहले, सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि यह अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, बड़े पैमाने पर करोड़ों का लेन देन किया गया मोदी तंत्र ने और उसमें बाकायदा जिम्मेदार भी बताया, उसे रद्द कर दिया। अब देखिए, यह भी बड़ी विडंबना है कि जब परिणाम आ गए और मोदी जी तीसरी बार सत्ता पर बैठने जा रहे हैं, उससे पहले ही कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, राहुल गांधी ने बाकायदा यह बताने की कोशिश की कि किस तरह का स्कैम हुआ है, यह एक आरोप लगाया और उस आरोप के पक्ष में बाकायदा डेटा दिए। मैं कह रही हूं कि आज की तारीख में हम कह सकते हैं यह कथित है, 30 लाख करोड़ रुपए का स्कैम है, 5 करोड़ परिवार इससे जुड़े हुए हैं। लेकिन एक बात जो पब्लिक रिकॉर्ड में है इस बार, वह यह कि देश के गृह मंत्री मई में बाकायदा इंटरव्यू देते हैं जिस समय चुनाव चल रहा है। 13 मई का उनका इंटरव्यू है, एनडीटीवी को इंटरव्यू दिया और बाकायदा उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि 4 जून से पहले बहुत आप खरीद लीजिए शेयर्स, क्योंकि बढ़ने वाला है और शायद कहीं भी इसे इनसाइडर ट्रेडिंग का प्रभावित करना बोलते हैं सेबी की डेफिनेशन में, कि आप इस तरह से प्रभावित करते हैं। और उसके बाद प्रधानमंत्री सेम एनडीटीवी को, जिसे अडानी जी खरीद चुके हैं, फिर इंटरव्यू देते हैं, संजय पुगलिया जी बैठे हुए हैं और मैं चाहूंगी कि आप देखें भी, वो छोटी-छोटी सी क्लिप्स हैं ताकि आपको समझ आए कि किस तरह से वो बोलते हैं कि फिर उछाल आएगा और अपनी ही भाषा में टू ए बी वाली भाषा जो मोदी जी की है उसमें समझाने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से उछाल आएगा, किस तरह से फायदा होगा और सारे रिकॉर्ड टूट जाएंगे। इस पर बहुत गंभीर आरोप लगाया है राहुल गांधी ने, सारे एविडेंस पब्लिक डोमेन में डाले हैं, इस पर चर्चा करनी बहुत जरूरी है। पहले तुरंत हम देख लेते हैं ये दोनों वीडियोस।
जून के पहले आप बाय कर लेना, चार जून के पहले वो सूट अप करेगा।
चार जून जैसा आपने कहा, जिस दिन चुनाव का नतीजा आएगा, आप उस हफ्ते भर में देखना कि यानी भारत का स्टॉक मार्केट के लिए उसके सारे जो उनके प्रोग्रामिंग के जो प्रोग्रामिंग वाले सारे उनके थक जाएंगे।
इस पर क्या पंच है अदिति आपका, कैसे देखती हैं आप इस पूरे स्कैम को?
भाषा, मेरा ये मानना है कि ये एक बहुत ही गंभीर मसला है। पहली बार भारत की हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री एग्जिट पोल से पहले स्टॉक मार्केट को चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उसके बाद वहां पे इतना ज़्यादा पैसा बनाया जा रहा है। एक फर्जी एग्जिट एग्जिट पोल कहें या फर्जी ना कहें तो बिल्कुल ही गलत एग्जिट पोल पे, और उसके बाद इस तरह से रिजल्ट्स के बाद डूबा है कि छोटे निवेशकों के इतने करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया है। तो मैं सोचती हूँ कि ये एक बहुत गंभीर मसला है और विपक्ष की, राहुल गांधी की JPC की प्रोब की मांग बहुत बिल्कुल सही है। सेबी को भी जांच करनी चाहिए और वो मीडिया चैनल को भी इसके अंदर घेरे में लाना चाहिए।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
आ, मुझे इस मामले में घोटाले के साथ साथ एक षड्यंत्र भी दिखाई दे रहा है, उसकी बू आ रही है, क्योंकि केवल एग्जिट पोल और बाजार का मामला नहीं, ओपिनियन पोल से एग्जिट पोल तक जिस तरह से मनोवैज्ञानिक युद्ध लड़ा गया और जिस तरह से मतदाता से लेकर बाजार तक को प्रभावित करने की कोशिश की गई, मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा आरोप है, बहुत बड़ा चिंता का विषय है और इस पर JPC जरूर होनी चाहिए। भाषा क्या है इस पर आपका पंच?
मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि ऐसा कभी इतिहास में नहीं हुआ है, दुनिया के इतिहास में कहीं नहीं हुआ है। ये सीधे सीधे इम्प्रोप्राइटरी है, यह सीधे सीधे गलत आचरण है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल आचरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री ने किया है, जो ऑन रिकॉर्ड है। और मैं पीयूष गोयल जी से कहना चाहूंगी कि पीयूष गोयल जी, कितना नुकसान हुआ इसकी छोड़ दीजिए, हमारी मांग यह है कि आखिर मोदी जी ने ऐसा कहा तो क्यों कहा, किसको फायदा पहुंचाने के लिए कहा। बाकी सारी चीजें 30 लाख करोड़ है, 30 लाख हजार करोड़ है, वो सारे आंकड़े बाद में सेटल होते रहेंगे। ये बयान देना कि इस तारीख को स्टॉक मार्केट में उछाल आएगा, अपने आप में एक बड़े स्कैम को जगह देता है, उसको जन्म देता है। अदिति, जो दिखाई दे रहा है, जिसे हम कहते हैं, बहुत मोदी जी के ही शब्द इस्तेमाल करते हैं कि मोदी जी आपदा में अवसर देखते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
कांग्रेस, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने बिल्कुल साफ शब्दों में कहा कि मोदी जी के पास सारे सोर्सेस से ये जानकारी थी कि वह उतना अकूत बहुमत हासिल नहीं कर रहे। ये उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, ऐसे ही नहीं कि छोटे मोटे ऐसे बयान, बाकायदा आंकड़ों के साथ उन्होंने कहा है। उससे ऐसा लगता है कि सब जानकारी होने के बाद देश के गृह मंत्री, देश के प्रधानमंत्री, देश के वित्त मंत्री यह बताने की कोशिश करते हैं कि हम आ रहे हैं, आप खरीद लीजिए, और उसके बाद खरीद होती है। मतलब ये भी नहीं कि ये सब चीज सेट नहीं हो रही है। तो दिखाई देता है कि तीन जून को किस तरह से उछाल आया। मतलब ये तो इंतहा है, इस तरह से खुलेआम खुला खेल फर्रुखाबादी है।
जी भाषा, ये बिल्कुल ही मैं ये कहूँगी, आपने ठीक बोला कि ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स क्या उससे भी ज़्यादा बड़ा एक स्कैम इसमें होने की संभावना है जब तक इसकी जान मतलब ठीक से जांच नहीं होती है, क्योंकि ये किसको इसका लाभ हुआ है ये पता करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि राहुल गांधी ने ये भी मेंशन किया है कि बीजेपी के खुद के अपने इंटरनल सर्वे से भी उनको पता चल रहा था कि उनकी नहीं आ रही है बहुमत। फिर भी ये क्यों किया गया? ये वाकई मैं एक ऑर्डिनरी पर्सन होके सोचती हूँ, अगर मैं निवेशक हूँ कि ऐसा क्यों किया गया, किसने पैसे बनाए, किसको इसका फ़ायदा हुआ या किसका पैसा लगा ये सब खरीदने में और इतने पैसे बनाने में, और जो अगले दिन डूबा है वो बेचारे छोटे निवेशकों का डूबा है। तो आपकी बात बिल्कुल सही है कि ये कोल स्कैम में तो इन्होंने बहुत जीरोस जोड़ दिए थे, हैं?
हाँ टू जी स्कैम में जोड़ दिए थे।
हाँ, और देखिए आप अभी तक सेबी का भी कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। जो मार्केट रेगुलेटर हैं उन्हें भी तो थोड़ी जाँच करनी चाहिए इसके बारे में कि क्या हुआ है।
खैर वहाँ से उम्मीद रखनी बेकार है।
तो लेकिन मुकुल, मुझे एक लग रहा है कि जैसे,
नहीं, देखिए मैं एक छोटी निवेशक हूँ, मेरे को सेबी से पूछने का अधिकार है कि आप क्या कर रहे हैं इस बारे में, मेरा पैसा लगा है।
क्योंकि अब तो चीज़ें मुकुल प्लेटफॉर्म पर आ गई हैं। जैसे कहते हैं ना, कागज़ नीचे था, हम भी देख रहे थे कि सब क्या हो रहा है। और खास तौर से मैं यहाँ बात इसको ज़िक्र इसके लिए करूँगी कि एग्जिट पोल, हम सब इसी कमरे में मौजूद थे, अपने अपने घरों में मौजूद थे और देख रहे थे कि एग्जिट पोल 400 पार पहुँचा रहा है और एक नहीं, सारे के सारे एग्जिट पोल,
जी, एकदम जैसे
तो
है ना।
कोरस
नहीं, भाषा हाँ वही है कि
तो ये ये जो कोइंसिडेंस है, ये कोइंसिडेंस, क्योंकि एएनआई की स्मिता प्रकाश कहती है कि भाई एक दो गलत होता तो होता, यहाँ तो जितने हैं सबने दिखाया, तो आपको हम समय क्यों दें? उन्होंने विपक्ष से सीधे सीधे कहा ना।
तो नहीं, मुझे यही लग रहा है कि स्टॉक मार्केट और उस पर निवेशकों का पैसा, ये तो एक बड़ा मुद्दा है ही, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि इसमें वोट का भी मसला है, क्योंकि ये कोई एक दिन का मसला नहीं था। ओपिनियन पोल आप देखिए, उससे पहले बड़े बड़े जब एग्जिट पोल आया तो ओपिनियन पोल वालों से पूछा जा रहा था, वो तो कहते हैं इसमें नया क्या है, हम तो यही बता रहे हैं शुरू से, यही बता रहे हैं नेशन का मूड क्या है, वही वही आपका एग्जिट पोल में आया। तो शुरू से लेकर, जब चुनाव शुरू नहीं हुआ था, शुरू से लेकर ओपिनियन से लेकर एग्जिट पोल, यानी मतदाता और बाजार दोनों को प्रभावित किया गया। तो ये जो 240 आया है, इसमें भी बहुत ज्यादा मीडिया इस तरह से उनका प्रचार करता रहा, तो इसका वोट में भी आप देखिए, वोटों की भी लूट या स्कैम उसका ही या घोटाला, कथित घोटाला, और इधर ये पैसों का मसला, इन दोनों का मुझे लगता है जाँच होनी चाहिए। सेबी की बात कही, पर स्वायत्त संस्थाओं पर जिस तरह हमारा विश्वास उठता जा रहा है, तो JPC की मांग मुझे लगता है कि बहुत बेहतर मांग है, और JPC ही शायद, पर वो भी कुछ जैसे सुना जाएगा नहीं सुना जाएगा, लेकिन उन्हें मांग अपनी मजबूती से उठानी चाहिए।
बात।
यहाँ पर मैं एक बात और कहना चाहूँगी जिसपे हम चर्चा भी करें कि देखिए, एक समय लग रहा था कि चलिए इंडिया गठबंधन यहाँ तक पहुँचा, एक राहत वाली बात लग रही थी, सब लोग थोड़ा रिलैक्स मोड में दिखाई दे रहे थे, लेकिन जिस तैयारी के साथ राहुल गांधी तुरंत ही मोर्चे पर उतर गए, तो उससे भी लोग बड़े परेशान हो गए कि अचानक ही जब सबके पास आया कि अरे राहुल गांधी एक अर्जेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, और देखिए अभी तक जो मीडिया कवर नहीं कर रहा था वहाँ पर छप्पर फाड़ के मीडिया पहुँचा हुआ था। तो दो चीजों में तब्दीली दिखाई दे रही है कि कांग्रेस और राहुल गांधी ने अपना जो एग्रेसिव मोड था, जो चुनाव में था, वो बिल्कुल छोड़ा नहीं और तेज़ी कर दिया।
जी। बिल्कुल कर दिया है और दूसरी बात ये है कि अब पता चल रहा है कि जब सेशन शुरू होगा ये नया सत्र 18वीं लोकसभा का, उसमें ऑपोजिशन ऑलरेडी एक एग्रेसिव मोड में शुरू करेगा और ये बैकफुट में रहेंगे because ये एक बहुत सीरियस मसला है जो मतलब सरकार बनने से पहले उठा दिया गया।
तो मुकुल, नई संसद नई संसद शुरू होगी JPC की डिमांड पर।
बिल्कुल, लग यही रहा है।
JPC की डिमांड पर है ना। पर वो लोग पूछते हैं जो सो आपने कहा गोदी मीडिया की भाई इससे जनता का पैसा, क्योंकि व्हाइट वॉश हो जाता है, वो आ, सदन की कार्रवाई में रुकावट आती है, लेकिन ये भी जनता के पैसे के लिए ही बात हो रही है। और ये घोटाला, क्योंकि इस तरह से अगर आप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के स्तर पर कोई छोटा मोटा नेता कहता तो चलिए एक बात थी, तो ये जनता के लिए है और ये ये तो ये कुछ दिन का ही अगर व्यवधान आएगा, लेकिन इससे देश के भविष्य पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा और इस पर बात होनी चाहिए।
जी।
और वो जो आपने कहा कि उन्हें इंटरनल सूचनाएं थी, मुझे पहले से भी लग रहा था जिस तरह की ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है, जिस तरह एक्सटेंशन दिए गए हैं, ये मोदी जी को पहले जो उन्होंने आराम करते या विराम करते हुए चुनाव प्रचार में, वरना वो व्यक्ति आराम और विराम का तो उन्होंने कहते हैं वो तो करते ही नहीं है क्योंकि अवतार पुरुष हैं, तो ये उन्हें पहले से अंदेशा था और उन्होंने शायद, तो इस पर एक बड़ी जांच बहुत जरूरी है।
एक त्वरित टिप्पणी आप दोनों की मैं चाहूँगी कि अब देखिए कि नई लोकसभा है, नई लोकसभा में मोदी जी के सामने एक बड़ा आक्रामक विपक्ष है, है ना, और तुरंत ही JPC की डिमांड, तो ये एक बहुत हमने कल्पना भी नहीं की थी और मोदी जी शायद कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि नई संसद में अभी उन्होंने पदभार लिया नहीं, शपथ ग्रहण जो है उनका नौ तारीख को है, और पहले ही राहुल गांधी ने इस तरह से आरोप लगाना शुरू कर दिया। थोड़ा इंतजार नहीं करना चाहिए था उनको, थोड़ा फील गुड होने देना चाहिए था मोदी जी को।
नहीं, <laughs> नहीं, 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 देखिए मैंडेट जैसे किसी एक योगेंद्र यादव जी ने बोला है कि नंबर भले ही मिला हो, मैंडेट नहीं मिला है। तो वही चीज है कि ये विपक्ष को भी एक मैंडेट मिला है और विपक्ष को जन, ये सवाल उठाने की पूरी पूरी वो, वो है और उठाना चाहिए उनको, वो उठाएंगे बिल्कुल,
तो मोदी मुकुल
तो यही
क्यों वेट करें?
मुने मुकुल ये बताइए, तो अभी तक राहुल गांधी 2024 के चुनाव का एजेंडा सेट कर रहे थे और दावा कर रहे थे कि मैं जो चाहूं बुलवा दूंगा मोदी जी से, तो अब लग रहा है कि जो नई संसद जा रही है वहां पर भी एजेंडा राहुल गांधी सेट करने जा रहे हैं।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल राहुल गांधी ने, और ये ये मजबूती उन्हें जनता ने ही दी है और मुझे लगता है एक जिम्मेदारी दी है और उन्हें इसे पूरा करना चाहिए।
लगी लगी वही लग रहा है।
और सारे मुद्दे जो सारे सवाल हैं वो तो अग्निवीर और ये जेडीयू और ये, पर ये विपक्ष की मांग थी और जनता की भी मांग थी। अगर अग्निवीर बड़ा मुद्दा नहीं होता तो विपक्ष को इतनी वो नहीं मिलती, अगर संविधान का मुद्दा नहीं होता तो उसे भी अभी बचाने पर निगाह रखनी होगी, लोकतंत्र का मुद्दा, क्योंकि अभी शुरुआत हो रही है और बहुत खतरे हैं, तो इसलिए मुझे लगता है कि विपक्ष को पूरी एकता और मजबूती के साथ खड़ा होना पड़ेगा।
जी तो चलिए, नई संसद बड़ी दिलचस्प रहेगी ऐसा लगता है, और इसी के साथ हम चलेंगे कि जो नई संसद की इक्वेशन है, जिस तरह से नई संसद बनी है, इसमें रंग बिरंगा भारत मौजूद है और उसमें जो सबसे बड़ा कैटलिस्ट जो राज्य रहा वो उत्तर प्रदेश रहा है। उत्तर प्रदेश में जो भूकंप आया है, जो आंधी आई है, उसका शायद आभास ना योगी आदित्यनाथ को रहा होगा, जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, और ना ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रहा होगा। और इसकी दो तीन मिसालें जो सबसे खास हैं कि बनारस बनारस जहाँ से मोदी जी लड़े, वहाँ पर उनका जो मार्जिन है एक दशमलव पाँच लाख, यानी साढ़े तीन लाख से अधिक उनके वोटर चले गए। पहला संदेश। और जो पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके आसपास देखिए, आधे से अधिक समाजवादी पार्टी ने जीती है काशी के आसपास की। और दूसरा एपिक सेंटर अयोध्या, वह तो जबरदस्त है, क्योंकि अयोध्या वासियों पर तो जिस तरह से निशाना साधा जा रहा है, डर लग रहा है मुझे देख के सोशल मीडिया में कि क्या होगा, जिस तरह से उन्हें गैर हिंदू, हिंदू विरोधी स्थापित किया जा रहा है, उससे लग रहा है चोट बहुत तगड़ी पड़ी है। साथ ही साथ दूसरा राज्य जिस पे हम चर्चा करेंगे वह है बिहार, क्योंकि बिहार को लेकर भी बड़े पैमाने पर एक संभावना थी इंडिया गठबंधन को कि बड़ा परिवर्तन होगा। बड़ा परिवर्तन उस तरह से नहीं हुआ, आठ सीटें कम हुई हैं, लेकिन आरजेडी का वोट बैंक बढ़ा है और वहाँ से दो वामपंथी भाकपा माले के उम्मीदवार भी पहली बार जीते हैं, संसद में पहुँचेंगे। इस पर क्या है पंच मुकुल, आप बताइए।
यूपी का सबक तो बिल्कुल साफ़ है कि मंदिर या धर्म की राजनीति को यूपी वालों ने नकार दिया है। बुलडोजर राज को भी नकार दिया है योगी के। और बिहार का सबक यह है कि वहाँ कोई तो चूक या कोई रणनीतिक चूक हुई है, लेकिन जैसे आपने कहा कि वहाँ आरजेडी का वोट शेयर बढ़ा है, ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ विधानसभा के चुनाव अब सामने है। तो भाषा इस पर क्या आपका पंच है?
देखिए, मेरा मानना है कि पूरे भारत को दिखा दिया यूपी और बिहार ने कि लोकतंत्र अभी भी जिंदा है और मतदाता जो साइलेंट वोटर भी रहा इन दोनों राज्यों में और उत्तर प्रदेश में खास तौर से, वह जब अपने पर आता है तब वही लोकतंत्र बचा सकता है। यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज उस तरह से नहीं चुनाव लड़ी, दरअसल जनता चुनाव लड़ी और यह आरजेडी के वोट बैंक में जो इजाफा हुआ है उसमें भी प्रतिध्वनित हो रहा है। अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
जहाँ तक यूपी का सवाल है, वहाँ पे एक बात तो साफ है कि पिछड़े और गरीब लोग जो हैं, एक हद तक ही धर्म की राजनीति का के साथ चलते हैं, क्योंकि अयोध्या से तो ये बिल्कुल साफ हो गया है जिस तरह से वहाँ मकान उजाड़े गए और उस उसका जवाब भाजपा को मिला है। दूसरा, बिहार में जो आप कह रही हैं, मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ कि वहीं भी वो है, वहाँ भी बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा था। तो जैसे कहते हैं कि भूखे पेट भजन न होए, दोनों राज्यों ने ये मैसेज दिया है।
आ, मुकुल, अगर हम ध्यान से देखें तो उत्तर प्रदेश का जो पूरा का पूरा वेव आई, क्योंकि वहाँ पर एक सीतापुर ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जिससे यह पता चलता है कि राजनीतिक दल यह क्यास या रीड नहीं कर पा रहे थे कि लोगों में कितना विरोध है।
सीतापुर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सीता तो है ही, सीता का पुर, अयोध्या हमने बात ही की, लेकिन वहाँ पर वो सीट गई थी समाजवादी पार्टी को। समाजवादी पार्टी ने बहुत कोशिश की कि कोई कैंडिडेट मिल जाए, दो दो बार लोगों ने मना कर दिया। फिर समाजवादी पार्टी ने कहा कांग्रेस से कि भाई आप ले लीजिए, बसपा से कांग्रेस में आए नेता उनको दिया गया, दो तीन दिन बाद उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, टिकट वापस दे दिया। फिर कांग्रेस ने बड़ी मुसीबत में एक कैंडिडेट को खोजा, राठौर, जो तेली समाज से आते हैं, और उनकी बम्पर जीत हुई, बम्पर जीत। तो इससे यह पता चलता है कि शायद जो इंडिया गठबंधन के नेता थे, बड़े-बड़े नेता, उनको भी ये अंदाजा नहीं था कि जनता इस चेंज में जा रही है।
हाँ, हालाँकि वो अपनी रैलियों में कह रहे थे कि यूपी में तूफान आने वाला है, आंधी आने वाली है, राहुल ने कहा भी। ये है कि हाँ, इतना सेंटिमेंट इस तरह से है, शायद वो भी नहीं भाप पाए। तो जी हाँ, पर अयोध्या, सीतापुर, अयोध्या के आसपास श्रावस्ती, प्रतापगढ़, चित्रकूट जो बांदा लोकसभा में आता है, जहाँ राम ने मुझे लगता है कि अयोध्या के बाद सबसे ज्यादा समय वहाँ बिताया, इन सब सीटों पर वो हारी है।
ये मैं शुरू की बात कर रही हूँ, ये तो कैंडिडेट तय करने की बात थी। बस्ती,
इलाहाबाद जिसे प्रयागराज कहते हैं, तो तमाम ये सीटें ये संकेत पूरा दे रही थी कि लोगों के मन में जिस तरह से वही बात जो अदिति ने भी कही कि भूखे पेट भजन नहीं होता। आप धर्म की राजनीति, धर्म एक व्यक्तिगत मसला है। आपने मंदिर बना दिया, मंदिर आप जब मंदिर का बनाने की हुआ आपने श्रेय लिया, लेकिन जब बाबरी मस्जिद गिराने की बात आई आप अदालत में साफ साफ मुँह कर कि हमारा इसमें रोल नहीं है, है ना। अगर वो नहीं गिरती तो यहाँ मंदिर भी नहीं बनता। तो आपने एक तरफ श्रेय लेना चाहा क्योंकि आपको वोट चाहिए, एक तरफ आपने श्रेय से बचना चाहा, वो आपके लिए श्रेय हो सकता है क्योंकि आप पर आपराधिक मुकदमे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि मस्जिद गिराना एक आपराधिक काम था।
जी जी जी,
तो ये सेंटिमेंट पकड़ना वाकई में लोगों में मुझे लगता है कि और बेहतर, वैसे काफी बेहतर चुनाव लड़े और इस पे ही मुझे लगता है संतोष करना चाहिए। और अभी यूपी में ही बड़े खेला होना है।
क्योंकि यूपी में देखिए, हम यूपी की अगर बात करें अदिति, तकरीबन 16 सीटों का जो आकलन आया है, 16 सीटों का भी बड़े पैमाने पे और भी आ रहा है, आज भी काफी हम काम कर रहे थे। आ, तो 16 सीटों में बसपा को जितना मिली है सीटें, अगर बसपा भी इस इंडिया अलायंस का साथ होती तो वो 16 सीटें बीजेपी के पास ना जाती, वो चली जाती कांग्रेस या इंडिया गठबंधन के पास जा सकती थी। और इसमें एक जो चेहरा चंद्रशेखर आजाद का है, जो एक बड़ा दलित आइकन के तौर पर उभरे जब बसपा तकरीबन समाप्ति की तरफ बढ़ती हुई दिखाई इन चुनाव में दी। तो ये जो कैलकुलेशन है, यानी और भी और लोग कह रहे हैं कि बहुत सी सीटें ऐसी हैं जहाँ बहुत कम मार्जिन है। हमारे दिल्ली के बगल में मेरठ है जहाँ से टीवी वाले राम आए, अरुण गोविल जी, और देखिए शुरू में वो बिल्कुल पीछे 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 चलते रहे, लेकिन अंत में 1400-1500 वोटों से उनकी जीत हुई, सबसे लेट अनाउंस हुआ उनका।
हम्म।
तो ये जो इक्वेशन है कि दलित वोट भी शिफ्ट हुए हैं, और अगर ये अलायंस और बड़ा होता तो आपको लगता है सुपड़ा साफ हो गया होता पूरा का पूरा।
हाँ। डेफिनेटली मायावती होती तो बहुत फर्क पड़ता इस चीज का, डेफिनेटली वो बात तो है ही। लेकिन मैं कुछ हद तक मुकुल जी से सहमत नहीं हूँ कि बुलडोजर पॉलिसी को नकार दिया है। जहाँ तक जितना मैंने पढ़ा है और जितना मेरे को समझ में आ रहा है, योगी आदित्यनाथ अभी भी वहाँ पे काफ़ी पॉपुलर चल रहे हैं। इनफैक्ट ये तो सुनने में आया है कि कुछ योगी और आदित्यनाथ को ही ब्लेम कर रहे हैं, तो बुलडोजर politics का अपना इम्पैक्ट रहा है वहाँ पे। लेकिन मैं जो भाषा कह रही है, कास्ट इक्वेशन का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। जिस तरह से कहते हैं कि अखिलेश ने सिर्फ पांच यादवों को टिकट दिया, वो चाहे परिवार के हों चाहे कुछ कुछ हो, बाकी पिछड़े पिछड़ा पीडीए जो उनका था, पिछड़े दलित और अल्पसंख्यक, वो जो बैलेंस उन्होंने बनाया है और सबको एक सही रिप्रेजेंटेशन दिया है, वो एक बहुत ही काम किया है वहाँ पे, वो एक हद तक। तो उसका भाजपा को बहुत खामियाजा भुगतना पड़ा है और आने वाले असेंबली चुनाव में मुझे लगता है दोनों
अदिति, आप,
नहीं, मैं एक एक एक
यूपी बिहार
अदिति अदिति, नहीं नहीं, मैं वहीं पे आ रही हूँ।
चीज़, जी, एक, जी।
एक जो कयासबाजी चल रही है राजनीतिक दौर पूरे गलियारों में, और आज भी देखने को मिली जब एनडीए का पूरा प्रोग्राम था पूरा का पूरा जो आयोजन हुआ था, मोदी जी को प्रधानमंत्री उन्होंने घोषित किया, उसमें योगी और मोदी जो फैक्टर है है ना? और आप देखिए कि जब से ये रिजल्ट आया, योगी पूरी सीन से गायब हैं। आज भी अखबारों में जो खबर छपी है वो प्रेस रिलीज के जरिए खबर छपी है और लोग बता रहे हैं, जो आ, कुछ सो कॉल्ड वीडियोस भी चल रहे हैं सोशल मीडिया पे, कि ये हार योगी जी के नाम पर नहीं है, ये हार गुजरात लॉबी यानी अमित शाह और आ, उनके नाम है।
नहीं, मैं,
और खास तौर से इसलिए मैं कहूंगी क्योंकि गुजरात से लेकर राजस्थान से लेकर और उत्तर प्रदेश, आप याद कीजिए जो क्षत्रिय अचानक ही जागे थे और कह रहे थे योगी से मैं बैर नहीं, मोदी तेरी खैर नहीं।
नहीं, वो नहीं, वो तो एक फैक्टर था, पर एक बहुत छोटा फैक्टर था, उसकी वजह से ही सारा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि वो अंततः कई जगह आप देखेंगे, अगर पश्चिमी यूपी में देखेंगे या इधर, काफी जो ठाकुर या ब्राह्मण भी नाराज बताए गए, पर वो अंततः वोट उनकी तरफ गया।
राजपूत, हाँ।
इसलिए ये कहना कि बस वो, ये तो एक फैक्टर छोटा सा था, क्योंकि किसी भी जीत में या हार में कई फैक्टर होते हैं, वो प्लस प्लस प्लस, जैसे आपने कहा कि मायावती आ जाती, चंद्रशेखर को ले लेते, ये सब एक बड़ा वो होता। ये वाकई में ये इसीलिए मुझे लगता है कि चुनाव बाद समीक्षाएं की जाती हैं। मैं ये बता रहा हूँ बुलडोजर राज वाली जो बात कही, ये योगी के खिलाफ भी जनादेश है, इसे आपको मानना पड़ेगा ना। आपने देखा कि अजय मिश्रा टेनी भी हारे हैं, बाहुबली, जिनकी थार ने, जिनके बेटे ने थार से किसानों को कुचला, थार यानी किसानों को कुचलना, मकानों को डैमेज करना बुलडोज से, इस सबकी राजनीति की हार हुई है। उधर तमाम आरोपों के बावजूद ब्रजभूषण शरण सिंह का लड़का जो है बेटा करण भूषण, वो जीत गया। उसने ब्रजभूषण ने सरेआम साफ रैलियों में कहा कि वो बुलडोजर को पसंद नहीं करते, है ना?
हाँ, नहीं मुकुल जी, हाँ
नहीं, मैं ये जो कह रहा हूं एक
लेकिन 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 यहाँ मैं मुकुल आपको एक मिनट
नहीं मैं, हाँ
जी
रोकूंगी, एक मिनट रोकूंगी कि जो टैनी वाला मुद्दा है, टैनी विधानसभा में जीत, वहां से बीजेपी उस संसदीय उस विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी जीती थी,
नहीं, वो जीते थे पर
बिल्कुल।
और इस बार अमित शाह खड़े होकर बोले थे ऐसे कंधे पे हाथ रख के कि
नहीं, वही मैं कह रहा हूं,
यही मैं
मैं इस आदमी
नहीं वही
बताना चाह रही
को बहुत बड़ा बना दूंगा।
वही मैं।
बिल्कुल।
कह रहा हूं, और ये आप मत समझिए कि देवेंद्र फडणवीस ने जो एक पेशकश की थी वो यूं ही थी, वो एक नजरिए से मुझे लगता है योगी पर भी दबाव बनाया जाएगा और योगी के लिए भी अब यूपी की राह आसान नहीं है। अब ये टसल और बढ़ेगी, अब ये टसल और बढ़ेगी।
आसान नहीं है, बिल्कुल आसान नहीं है।
तो कितनी टसल बढ़ेगी, क्या लग रहा है? योगी योगी बनाम मोदी तुरंत होगा या थोड़ा टाइम लगाएगा?
नहीं, मुझे लग रहा है नहीं, धीरे धीरे बढ़ेगा तो ये बिल्कुल ही, मतलब जो यूपी के जानकार हैं वो उनका ये कहना है, जो यूपी मतलब जर्नलिस्ट ही जो लोग हैं विश्लेष विश्लेषण करते हैं, उनका कहना है कि ये आधे कैंडिडेट्स तो योगी से पूछे ही नहीं गए थे। ओम प्रकाश राजभर हुए, है ना, ये ब्रिजभूषण हुए, इन उनसे पूछे ही नहीं गए थे, तो ये टसल तो चलेगी, वो उनकी आपसी मामला है। लेकिन इसमें मैं एक बात थोड़ा सा अलग हो गया, लेकिन बोलना चाहूंगी कि हमारे जो किसान भाई हैं और जो मजदूर भाई हैं, उन लोगों ने जिस तरह से वहां पे डोर टू डोर कैंपेन किया, देखिए मेनली वोट्स आपके रूरल एरिया से आए हैं इंडिया ब्लॉक के लिए।
इंडिया गठबंधन को
जी, लखीमपुर खेड़ी।
जो ग्रामीण नहीं, पूरे पूरे भारत में ग्रामीण क्षेत्र में 50 फ़ीसदी से अधिक वोट पड़े हैं और शहरी मतदाता आज की तारीख में भी एनडीए के साथ दिखाई देते हैं, बीजेपी के साथ।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी, और उसमें वो किसान आंदोलन का और उसके साथ मजदूरों का जुड़ जाना एक बहुत ही बड़ा एक रोल रहा है।
एक एक अंत में मैं चाहूँगी कि हम थोड़ी सी बिहार पे भी चर्चा करें, क्योंकि बिहार आ, से बहुत से आ, लोगों को उम्मीद ज़्यादा थी।
जी।
उनको लग रहा था कि 40 में से ज़्यादा सीटें कम होंगी, ज़्यादा कम नहीं हुई, आठ सीटें कम हुई। ऐसा क्या गड़बड़ हुआ आपके हिसाब से मुकुल, अगर संक्षेप में जाऊं, कि बिहार ने वह नहीं किया जो यूपी ने किया?
बिहार का जहां तक ये है कि बिहार में वाकई कोई रणनीतिक चूक हुई है किस तरह से, पर ये क्योंकि एक विश्लेषण का विषय है, क्योंकि तेजस्वी ने ये हकीकत है कि उसने बहुत मेहनत की, 200 से 250 से ज्यादा रैलियां की जब उनकी कमर में बेल्ट बंधी थी, और एक पूरा एक माहौल भी दिखाई दे रहा था, उनकी रैलियों में लोग भी आ रहे थे, लेकिन वो उस तरह सीटों में नहीं कन्वर्ट हो पाया।
बहुत मेहनत, कमर तोड़, हाँ।
हाँ, वोटों में उन्हें ज्यादा बढ़त मिली है, वोट शेयर मिला है।
अदिति, आप कैसे देखती हैं बिहार के डेवलपमेंट को?
मैं आ, मैं बहुत मतलब आ, जिसे कहते हैं कि मुझे बहुत आशा है, जैसे आपने बोला कि ठीक है भले ही सीट ना आई हो, लेकिन वोट शेयर राष्ट्रीय जनता दल का बढ़ा है और तेजस्वी की मेहनत और तेजस्वी का जो यूथ के प्रति अपील था ये बेरोजगारों को लेके, मुझे लगता है कि ये आने वाले असेंबली चुनाव में वो अभी उधर की तरफ नजर है और वो होगा। और बाकी नीतीश कुमार का भी आप देखें तो ईबीसी सीट्स वगैरह के उनको भी हर तरह के तबकों से वोट मिला है और भाजपा का जो कम कमी हुई है, ये मुझे लगता है एक बहुत ही एक पॉजिटिव डेवलपमेंट।
क्योंकि देखिए, मेरा ये मानना है कि जिस तरह से बिहार ने जो चीज साबित की है और ये जो एनडीए का फॉर्मेशन है, हाँ एनडीए का जो फॉर्मेशन है उसने भी साबित किया है कि भारतीय राजनीति में किसी की भी ऑबिचुरी जल्दी नहीं लिखनी चाहिए।
हाँ, और लेफ्ट नहीं लिखनी चाहिए।
और जिस तरह से इस चुनाव में बिहार में नीतीश कुमार को बता दिया गया था कि उनका कहानी खत्म हुई, हालांकि वोट परसेंटेज उनका बीजेपी से भी ज्यादा गिरा है, सबसे ज्यादा अगर नुकसान हुआ है तो उनका हुआ है, लेकिन क्योंकि मजे हुए खिलाड़ी हैं नीतीश कुमार, और जिस तरह से उन्होंने अपना जो वोट बैंक है जिसमें कुर्मी और ईबीसी आता है, और हमें नहीं भूलना चाहिए कि महिलाएँ भी आती हैं, बड़े पैमाने पर महिलाओं का जो एक समर्थन है, और योगी जैसा रिजेंटमेंट बिहार की धरती में नीतीश के खिलाफ नहीं है।
हम्म। खिलाड़ी जी।
यह भी एक हमें समझना बहुत जरूरी है कि दोनों की धरती में जो सबसे बड़ा अंतर मुझे दिखाई दिया कि योगी से लोग नाराज सीधे सीधे हैं, मोदी से लोग नाराज सीधे सीधे हैं, लेकिन बिहार की धरती में, और यहाँ पर मुझे लगता है तेजस्वी से जो चूक हुई कि उन्होंने इस चुनाव को तेजस्वी बनाम नीतीश कर दिया।
हम्म हम्म। नीतीश से नहीं है।
लोकलाइज ज्यादा था कि मैंने इतनी नौकरियाँ दी, मैंने इतना किया, मैंने इतना किया। टारगेट मोदी से ज्यादा यहाँ पर था। और शायद जिस तरह से चुनावी प्रैक्टिस वाम दलों ने यहाँ पर की, क्योंकि वो तो कोई शायद कोई भी राजनीतिक विश्लेषक मानी के नहीं चल रहा था कि आरा जैसी सीट जहाँ पर दबंगई पूरी बड़ी जातियों की रही है, आर के सिंह मंत्री रहे हैं और कोई भी और काटने के लिए भी नहीं था, वहाँ से सुदामा प्रसाद जैसे ग्रासरूट लेफ्ट वर्कर निकालेंगे जिनके पास पैसा नहीं, कुछ नहीं है, क्योंकि मैं तो वहाँ पर गई थी, उनके घर में भी गई थी, घर में तक गाड़ी भी नहीं जाती है, आधा किलोमीटर दूर आपको मोटरसाइकिल भी रोकनी पड़ती है।
पैसा नहीं है, कुछ नहीं है। हाँ। दो रुपए कूपन
और वो जो चुनाव प्रचार, उसने ये भी दिखाया कि आप लड़ाई कैसे कर सकते हैं, अपने मुद्दों पर कैसे खड़े होते हैं, और सिर्फ आ, वोट तब्दीली ही नहीं, मुद्दों पे पकड़।
कर सकते हैं।
लेकिन बिहार ने भी एक आशा तो जताई है कि चेंज संभव है, और वोट परसेंटेज कम से कम आज जब हम बात कर रहे हैं, हमारे पास वोट के आंकड़े हैं, तो उससे ये लगता है कि वोट परसेंटेज में आरजेडी को इतनी बढ़त मिलना एक निश्चित तौर पे दिखाई देता है कि इंडिया गठबंधन का जो मुद्दा था वो जमीन तक पहुँचा।
संभव है। पहुँचा, बिल्कुल।
तो चलिए, बहुत अच्छी रही बातचीत, और निश्चित तौर पर अब फिर से भारत 10 साल बाद गठबंधन की तरफ बढ़ गया है। और शायद सबके लिए सुकून की सबसे बड़ी बात है कि भारत का जो नक्शा है वह रंग बिरंगा हो गया है। आने वाले दिनों में हो सकता है कि और ज्यादा इसमें रंग शामिल हो। हम सब चाहते हैं, जैसे हम सबके रंग अलग-अलग हैं, खाना पीना अलग-अलग है। और यहाँ पर एक जिक्र जरूर अंत में करूँगी कि बंगाल में जिस तरह से ममता बनर्जी ने इकलौती फाइट की, वह भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
और महुआ मोइत्रा का इस संसद में वापस आना भी एक बहुत सकारात्मक संकेत है।
वापस आना एक।
तो आज के लिए इतना ही।